हे दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आप देख पा रहे होंगे मेरे हेयर हैं कितने अच्छे हैं, स्ट्रॉन्ग हैं, सिल्की शाइनी स्मूथ है स्मूथ हैं। तो आप लोग भी चाहते होंगे कि हमारे हेयर भी इतने ही अच्छे हों। तो ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आपको टाइम टू टाइम मेरी वीडियो मिलती रहे और मेरी वीडियो को ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि मैं जो भी बताती हूँ बहुत ही अच्छा बताती हूँ और आपके हेयर के लिए बहुत ही जो हेल्पफुल हो सकता है वही मैं आपको बताती हूँ, फालतू का कुछ नहीं बताती हूँ। और बहुत छोटी छोटी टिप्स बताती हूँ जो आपके हेयर को बहुत ज़्यादा शाइनी बना देती हैं और बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना देंगी। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल रही हूँ कि जो मैं बताती हूँ उसको अगर आप कंटिन्यूसली फॉलो करेंगे तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा आगे चल के अच्छा रिजल्ट देगा। तो फ्रेंड, आपसे एक रिक्वेस्ट और करना चाहती हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट करें। हम्बल रिक्वेस्ट है आप लोगों से मेरी, तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को पूरा ज़रूर देखना ताकि आपको पूरा अच्छे से समझ में आए। तो आप देख पा रहे होंगे मेरे हेयर हैं वो कितने अच्छे हैं, हेल्दी हैं, स्ट्रॉन्ग हैं। तो आप लोगों आप लोग भी अपने हेयर को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं तो मेरी वीडियो को पूरा देखना और जो भी मैं बताती हूँ उसको अच्छे से फॉलो करना है, तभी आपके अच्छे से समझ में आएगा। वरना अगर बीच में आप वीडियो को छोड़ दोगे तो कुछ भी आपकी समझ में नहीं आएगा, फिर आप कहेंगे कि हमें अच्छा रिजल्ट नहीं मिला है। तो अच्छा रिजल्ट अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं जो भी बताती हूँ उसको पहले फॉलो करना है, थोड़ा वेट करना है, तभी आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। तो आ, ये मत कहा करो कि हमें रिज़ल्ट अच्छा नहीं मिलता है। तो चलिए जो मैं बताने वाली हूँ उसको शुरू कर लेते हैं। मैं लेने वाली हूँ coconut oil और सिंपल सी रेमेडीज़ बताती हूँ, कोई ज़्यादा तामझाम नहीं बताती हूँ। और बिल्कुल जिनके पास टाइम भी नहीं होगा, थोड़ा टाइम हुआ वो भी इसको कर सकते हैं। तो मैंने ले लिया है coconut oil. इसको हम गैस पे थोड़ा सा गरम कर लेंगे। हल्का सा गरम करना है, ज़्यादा गरम नहीं करना है, क्योंकि अगर ज़्यादा गरम करेंगे तो ये आपके हेयर को थोड़ा सा हार्मफुल हो सकता है। पर हमको हल्का सा गर्म करना है जो हमारे हेयर को अच्छे से स्ट्रॉन्ग बना सके। गुनगुना करना है और आप उंगली से चेक कर लेना कि कितना गर्म आपको रखना है। तो मैं बताऊंगी इतना रखना है कि आपकी उंगली ना जले। और थोड़ा सा इसको रख उतार के गैस से और थोड़ा ठंडा होने देना है और कॉटन बॉल की सहायता से या अपने हाथों से इसको लगा लेना है।